Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट science ka Funda सीरीज लेकर आ गए दोस्तों, और इसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं one of the most conceptual topic जिसका नाम है दोस्तों distance & Displacement. जी हाँ दोस्तों, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आज भी बड़े से बच्चे, बड़े बच्चे जो है वो कंफ्यूज्ड रहते हैं। क्यों कंफ्यूज रहते हैं? क्योंकि उनको बेसिक डिफरेंस पता ही नहीं है कि distance क्या होता है और Displacement क्या होता है। वैसे तो ये जो टॉपिक है वो एट एंड नाइन स्टैंडर्ड में ही पढ़ा दिया गया है आपको, लेकिन अगर आप कोई छोटे स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो, यानी एट और नाइन से छोटे हो, या फिर एट और नाइन्थ में हो, या फिर एट नाइन से बड़े हो, तो अगर आपको नहीं पता है वाकई में कि इसका मेन मतलब क्या होता है, दोनों के बीच में क्या छोटा सा माइनर सा डिफरेंस है, तो ये चीज़ आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है। इसीलिए ये वीडियो बहुत एंड तक देखना, लास्ट तक देखना, और क्योंकि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है तो आप आज अगर ये वीडियो देख लेते हो तो डेफिनेटली कभी भी आपको जिंदगी में कोई भी परेशानी Displacement और distance के बीच में कभी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, और साथ ही मैं आपको बता दें कि आपके जो सिलेबस के जो लेक्चर वीडियो है, यानी महाराष्ट्र बोर्ड का जो आपका सिलेबस है, what ever standard में आप प्रेजेंट हो, आप पढ़ रहे हो, चाहे सातवीं हो, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, आप सभी के lecture by lecture, chapter by chapter हमारे चैनल पे अवेलेबल है। तो प्लीज आप हमारे वीडियो सेक्शन को और हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन को कंटिन्यूअसली चेक करते रहना, ताकि आपको पता चल जाए कि हम आपके लिए कौन-कौन से वीडियोस अपलोड करके बना चुके हैं और अपलोड करके रखे हुए ऑलरेडी। ठीक है, तो जरूर से प्लेलिस्ट चेक करना। आपके, अ, जो सिलेबस है उसके साइंस और मैथ्स के ऑलमोस्ट 98-99% सिलेबस कंप्लीटेड है, और बाकी जो अप टू 9 स्टैंडर्ड है उसके लिए तो 100% कंप्लीट है। टेंथ के लिए लगभग 95 टू 98% कंप्लीट है, इलेवंथ स्टैंडर्ड के लिए लगभग 50% से ज्यादा कंप्लीट है, ट्वेल्थ के लिए हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं जल्द से जल्द। और उसके अलावा हम मैथ्स ट्रिक्स के वीडियो, इंग्लिश ग्रामर के वीडियो, स्कॉलरशिप बेस्ड वीडियोस और साथ ही में ये जो हमारा, अ, science ka Funda सीरीज जो हमने नया शुरुआत किया, ये सभी वीडियोस भी आपको कंटिन्यूअस डेली बेसिस पे हम अपलोड करते हैं। तो प्लीज वीडियो जरूर से देखिएगा और प्यार दीजिएगा, जितना हो सके उतना शेयर भी कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज का इस distance & Displacement जो टॉपिक है हमारा। तो बारी बारी से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग मतलब समझते हैं कि ये जो distance लिखा है इसका बेसिक मीनिंग होता क्या है, distance का मतलब क्या होता है। तो डेफिनेशन अगर पॉइंट की बात करें, distance का डेफिनेशन जो होता है, the length of actual path travel by any object. Shortcut में अगर मैं लिखूं, distance का मतलब क्या होता है, the length of actual path, the length of actual path travelled by, travelled by any object. ध्यान से देखना, मैं ये डेफिनेशन क्यों लिखा रहा हूं, हो सकता है आपको पता ना हो डेफिनेशन, तो पहले समझ लो इसको। क्या बोल रहा है इसका मतलब कि the length of actual path travel by any object, यानी कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है, चाहे वो ऑब्जेक्ट इंसान हो, चाहे वो ऑब्जेक्ट एक जानवर हो, चाहे वो एक एरोप्लेन हो, हेलीकॉप्टर हो, आपका ट्रेन हो, गाड़ी हो, बाइक हो, कुछ भी हो, ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अगर वो कुछ ट्रैवल कर रहा है, ट्रैवल मतलब क्या होता है, मूवमेंट करना, चलना, कहीं भी जाना। अगर वो ट्रैवल कर रहा है तो जितना उसने ट्रैवल किया है और जितना उसका लेंथ आया, मतलब लेंथ मतलब पता है दूरी, दूरी मापते हैं ना, यहां से वहां की दूरी, तो उतना जो लेंथ रहेगा वो भी एक्चुअल पाथ का, यानी कि जो पाथ से गया है, जो रास्ते से वो गया है, उसका जो लेंथ है वही हमें बताता है distance. डेफिनेशन समझ में आ गया? एक एग्जांपल छोटा सा देके समझाने की कोशिश करता हूं। Let's suppose कि ये मेरा घर है, क्या है, let's suppose कि ये एक मेरा छोटू सा घर है, वैसे इतना ही छोटा सा घर है मेरा, ठीक है। तो ये मेरा एक समझ लो छोटू सा घर है, ठीक है। अब ये छोटू से घर से मुझे जाना है मेरे स्कूल, क्या जाना है, मेरे एक बड़े से स्कूल में जाना है, ठीक है ना। चलो ये मेरा बहुत बड़ा सा स्कूल है, समझ में आ रहा है क्या है ये, स्कूल, स्कूल, ठीक है ना। थोड़ा मजाक हो गया, कोई बात नहीं, माफ करना, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या है, घर है, ठीक है। नाम डाल देता हूं इसका, क्या नाम बोला मैंने, ये हमारा होम है, ये हमारा स्कूल है। अब मुझे जाना है, समझ लो ये मेरा रास्ता है, ठीक है ना, ये स्कूल का मेन गेट यहाँ पे, ठीक है ना, ये रास्ता ऐसा आ रहा है, ठीक है, ये हमारा रास्ता है, ठीक है, ये हमारा स्कूल का रास्ता है। अब देखो बात समझो, थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन छोटा सा टॉपिक है, दो ही टॉपिक है, फटाफट कंप्लीट भी हो जाएगा। देखना ध्यान से, कंसेप्ट समझा रहा हूं, रट्टा लगाने नहीं बोल रहा हूं, कंसेप्ट समझा रहा हूं, ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। देखो क्या बोल रहा हूं, distance का क्या मतलब बोला मैंने, the length of actual path travel by any object, यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब ट्रैवल करता है तो वो जो रास्ता चूज करता है जाने के लिए, उसकी लंबाई कितनी है, वही आपका distance. यानी कि समझ लो ये मेरे घर से जा रहा हूं मैं, ये घर से यहां से लेके यहां तक का जो distance है समझ लो वो है वन किलोमीटर, यहां से लेके यहां तक का जो distance है वो समझ लो है पांच किलोमीटर, और यहां से यहां तक का जो distance है वो समझ लो है दो किलोमीटर। यानी कि अब जो भी लड़का है यहां से निकलना शुरू हुआ, ये मेरा घर है, यहां से मैं जा रहा हूं, जा रहा हूं, जा रहा हूं, यहां से जाना शुरू किया, टर्न मारा, यहां से आया, फिर टर्न मारा, फिर यहां पे स्कूल में पहुंच गया। मतलब उसने कितना लेंथ कवर किया, ये जो लेंथ जो मैंने बोला कितना लेंथ कवर किया, यहां से आया सीधा यहां तक कितना आया, एक किलोमीटर आया, फिर यहां से आया ये इतना गया, कितना गया, पांच किलोमीटर, यानी एक पांच छह हो गया, फिर यहां से वापस टर्न मारा यहां तक गया, कितना और आया, दो, यानी कि पहले एक किलोमीटर प्लस फिर उसके बाद पांच किलोमीटर प्लस फिर उसके बाद कितना, दो किलोमीटर, यानी कि प्लस करके कितना आ गया टोटल आठ किलोमीटर। वो बंदा जो भी होगा या फिर मैं जो होऊंगा, मैं ही समझ लो, या फिर कोई भी एक दूसरा इंसान भी होगा, वो अपने घर से लेके स्कूल तक अगर जाता है तो उसको कितना किलोमीटर चलना पड़ा, समझ लो आठ किलोमीटर जो है वो चलना पड़ा। समझ में आ रहा है? ये देख के तो आपको ये चीज समझ में आ गया कि मतलब उसको कितना आठ किलोमीटर चलना पड़ा। तो आठ किलोमीटर क्या है, उसका लेंथ है, और उसने कौन सा रास्ता चूज किया, ये जो उसका रोड होगा, रोड पे ही जाएगा ना, उड़ के थोड़ी जाएगा, रोड से ही जाएगा। तो रोड जो है, रोड का जो लेंथ है, रोड का जो लंबाई था वो कितना है, इधर एक किलोमीटर, इधर पांच किलोमीटर, इधर दो किलोमीटर, यानी कि एक प्लस पांच छह प्लस दो आठ हो गया, यानी कि उसका टोटल लेंथ कितना हो गया रास्ते का, आठ किलोमीटर। तो जैसे हमारा डेफिनेशन बोलता है कि जितना भी उसका एक्चुअल पाथ, ये उसका एक्चुअल पाथ है ना, एक्चुअल रास्ता वही है, तो एक्चुअल पाथ का जितना लेंथ होगा वही हमारा distance होता है। तो ऑब्वियसली हमारा distance कितना हो गया, 8 किलोमीटर। यानी कि अगर कोई पूछता है कि आपका घर से स्कूल तक कितना distance है, आप कितना distance जाते हो, तो मैं बोलूंगा कि मेरा 8 किलोमीटर distance है। समझ में आया distance का बेसिक डेफिनेशन। अब चलते हैं Displacement की तरफ, फिर Displacement का मतलब भी समझाऊंगा, फिर दोनों में फर्क क्या है वो भी बताऊंगा, समझ में आ जाएगा। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, समझ में आ जाएगा। इसको मैं मिटा देता हूं अभी, इसको मैं फिलहाल में मिटा देता हूं, ठीक है ना। ठीक है, ध्यान से देखना, बहुत अच्छे से समझा रहा हूं दोस्तों। कंसेप्चुअल नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये जिंदगी भर आप नहीं भूलते हो। रट्टा लगाओगे थोड़े दिन के बाद भूल जाओगे, लेकिन कंसेप्चुअल नॉलेज जिंदगी भर साथ नहीं छोड़ेगा। देखो ध्यान से, सेकंड चीज क्या नाम है सेकंड वाले चीज का हमारे Displacement, डाल देता हूं हेडिंग Displacement. देखो ध्यान से, ये जो Displacement जो वर्ड है इसका डेफिनेशन के हिसाब से बात करूं, ये क्या बोलता है, ठीक है, the shortest possible distance, the shortest possible distance travelled by object. यानी कि ऑब्जेक्ट ने, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, जैसे हमने पहले डिस्कस किया, ऑब्जेक्ट ट्रैवल कर रहा है distance का, लेकिन उसका सबसे शॉर्टेस्ट पॉसिबल distance हो, यानी कि एक, एक तरीके से शॉर्टकट, एक तरीके से शॉर्टकट, लेकिन वो पॉसिबल हो, लेकिन वो पॉसिबल हो। यानी कि Displacement का इन शॉर्ट डेफिनेशन के हिसाब से मतलब हो गया कि कहीं पे भी हम जाते हैं तो उसका एक शॉर्टकट जरूर होता है, उसका एक क्या होता है, सबसे करीब वाला शॉर्टकट distance होता है। तो जो दो चीज के बीच में, दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो सबसे कम पॉसिबल distance जो होगा वही distance Displacement कहलाएगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? Distance अलग है, distance क्या था, एक्चुअल रास्ता जो रोड से जा रहे थे, एक्चुअल रास्ता, लेकिन Displacement क्या है, दोनों के बीच में एक शॉर्टकट रास्ता, एक शॉर्टकट पॉसिबल रास्ता, पॉसिबल होना चाहिए वो रास्ता, वो जो दूरी रहेगा, वो जो लेंथ रहेगा, वो क्या बताएगा, हमारा Displacement बताएगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं, एग्जाम्पल के थ्रू डायग्राम बना के ले देखो यहाँ पे ध्यान से। लेट सपोज फिर से मैं वही एग्जाम्पल लेता हूं, ये मेरा घर है, ये मेरा क्या है, घर है छोटू सा, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या है मेरा, समझ लो आ, क्या क्या बनाया था मैंने, स्कूल बनाया था, ठीक है ना। यहाँ पे मेरा स्कूल है, ठीक है ना, यहाँ पे मेरा एक स्कूल है, समझ लो। अब मेरे को डायग्राम ऐसे ही बनाने आता है, नहीं तो आप बोलोगे सर गाँव वाला बना रहे हो, आज के ज़माने में ऐसा स्कूल नहीं होता है, डोंट वरी, शहर में रहते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये समझ लो फिर से वही रास्ता आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ से गया, इधर आया, ठीक है ना, यहाँ से गया, इधर आया, सेम वही एग्जाम्पल। ये एक किलोमीटर है, यहाँ पे कितना था, पाँच किलोमीटर था, वन किलोमीटर, फाइव किलोमीटर, और यहाँ पे कितना था, दो किलोमीटर था। सेम वही एग्जाम्पल लेता हूं। तो मैंने क्या बताया था distance में, distance क्या होगा, ये एक किलोमीटर यहां से गया, फिर टर्न मारा पांच किलोमीटर यहां गया, फिर दो किलोमीटर, यानी one plus five plus two, यानी टोटल आठ किलोमीटर जो था वो क्या था, मेरा distance था, करेक्ट है। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं Displacement, यानी कि दोनों के बीच का सबसे कम दूरी, यानी shortcut distance, shortest possible distance. तो समझो कि मैं इतना रोड से घूम फिर के जाऊंगा तो मैं यहां से डायरेक्ट नहीं जा सकता हूं क्या?
जा सकता हूँ यार, क्यों नहीं जा सकता हूँ, अगर रास्ता होना चाहिए, लेकिन ऐसा मतलब होता है ना, पतले पतले रास्ते होते हैं, पाउल वाट बोलते हैं मराठी में, बोलते हैं ना, तो छोटे छोटे रास्ता बिल्डिंग के ऊपर से कूद के, मतलब बड़ा वाला बिल्डिंग नहीं, वो दीवार होता है ना, दीवार के ऊपर से कूद के, छोटा सा ऐसा नाला होता है उसके ऊपर से चढ़ के हम लोग गए हैं बचपन में, छोटे छोटे नाले से गए शॉर्टकट, जहाँ पे आधा घंटा लगता है जाने में, वहां पे हम लोग दस मिनट में पहुंच जाते हैं, होता है ना, लेकिन पॉसिबल तो है ना। यस, तो that is the main shortest possible distance we can call it as displacement. तो लेट्स सपोज ये एक था, ये पांच था, ये दो था, ये हम लोग distance से गए, तो समझ लो मैं डायरेक्ट अगर यहां से यहां चला जाता हूं तो यहां पे जाने के लिए मुझे सिर्फ लगा पांच किलोमीटर। अगर मैं सीधा सीधा चला गया तो मुझे सिर्फ कितना लगा, पांच किलोमीटर ही लगा। तो यहां पे कोई मुझे पूछेगा कि इस चीज का Displacement बताओ, तो Displacement क्या बोलता है, दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का सबसे शॉर्टेस्ट पॉसिबल distance. तो शॉर्टेस्ट पॉसिबल ये वाला है कि ये वाला है, ये कहलाएगा distance, और ये जो सीधा सीधा जो मैंने आपको बना के दिखा दिया ये कहलाएगा Displacement. कितना आया, पांच किलोमीटर। तो आपका Displacement कितना आ गया, पांच किलोमीटर। समझ में आ रहा है दोस्तों? थक गया, ठीक है, समझ में आ रहा है, क्लियर है, समझ में आ रहा है क्या बताने की कोशिश किया कि Displacement और जो हमारा distance है दोनों में क्या बेसिक सा फर्क है और क्या क्या मतलब है इसका। Displacement मतलब क्या होता है, शॉर्टेस्ट पॉसिबल distance, और डिस्प्लेस distance का मतलब होता है एक्चुअल पाथ, और Displacement मतलब शॉर्टेस्ट पॉसिबल distance. समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है? डिफरेंस भी समझ में आ गया। डिफरेंस यही है कि कोई भी चीज का अगर मुझे दूरी निकालना है तो जो एक्चुअल रास्ता बना हुआ है उससे जाएंगे तो वो distance कहलाएगा, जो शॉर्टकट तरीके से जाएंगे, शॉर्टेस्ट पॉसिबल जो distance होगा दोनों के बीच का, वो उसका Displacement कहलाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है, समझ में आ गया? तो दोस्तों, दोस्तों यही था हमारा आज का लेक्चर वीडियो जिसमें हम आपको समझाने वाले थे distance का मतलब क्या होता है और Displacement का मतलब क्या होता है। तो पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको जो भी कंसेप्चुअल नॉलेज था वो सब मिल गया यहाँ पे, और जो भी डाउट था वो आपको सब चीज यहाँ पे क्या हो गया है, क्लियर हो गया है। ठीक है, तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही था। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, यूजफुल लगा है तो प्लीज ये वीडियो को Like कीजिएगा, share जरूर से करना, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी subscribe कर देना। साथ में दोस्तों एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे ना, आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.